हेलो दोस्तों, डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। महोदय कोमा आज के इस समारोह का अपना अलग महत्व है। स्टॉप। पंचायत भारतवर्ष की एक बहुत पुरानी संस्था है और जैसा अभी कहा गया इन्हीं पंचायतों के कारण ही भारतवर्ष अब तक जीवित रह सका है। स्टॉप। हम पर बाहर से बार बार आक्रमण हुए कोमा विदेशियों की विजय हुई पर ग्राम पंचायतें अपने स्थान पर ज्यों की त्यों बनी रही। स्टॉप। अंग्रेजी शासन के विस्तार के फलस्वरूप अन्य संस्थाओं के बिखर जाने के साथ साथ ये पंचायतें भी नष्ट हो गई। स्टॉप। जिस समय हम लोग ब्रिटिश सरकार से भारत के लिए स्वराज्य प्राप्त करने के प्रयत्न में लगे हुए थे उस समय गांव-गांव में जो कांग्रेस कमेटियां स्थापित हुई वे एक प्रकार से पंचायतें ही तो थीं। स्टॉप। पर उस समय हमारे हाथों में अधिकार नहीं था और जो पंचायतें स्थापित हुई वे जनता की इच्छा से ही स्थापित हुई। स्टॉप। हमारे हाथों में जब अधिकार आया तो उस समय ये ग्राम पंचायतें सभी स्थानों पर थीं। स्टॉप। संविधान बनाते समय भी यही सोचा गया कि ऊंची व्यवस्थापिका सभाओं तक पहुंचने के लिए पंचायतें ही सबसे पहली कड़ी होंगी। स्टॉप। उसके बाद सभी प्रदेशों और राज्यों की सरकारों ने पंचायत संबंधी कानून पास किए और पंचायतें स्थापित होने लगी। स्टॉप। इस समय प्राय सभी राज्यों में पंचायतें हैं। स्टॉप। यह दूसरी बात है कि कहीं पर उनका काम भली भांति चल रहा है और कहीं उतने सुचारू रूप से नहीं चल रहा। स्टॉप। आज यह सुनकर मुझे बहुत प्रसन्नता हुई कि आपके इस राज्य में पंचायतों को ठीक रूप से चलाने पर बड़ा जोर दिया जा रहा है। स्टॉप। जिनका काम सबसे अच्छा और सुंदर समझा जाता है उनको पुरस्कार दिया जाता है। स्टॉप। इसलिए मैंने आपकी ओर से आज दो चार पंचायतों के मुखिया लोगों को अनुदान दिया। स्टॉप। मैं उनको बधाई भी देना चाहता हूं कि उनका काम चार हजार ग्राम पंचायतों में सबसे अच्छा समझा गया। स्टॉप। पैरा।
हमें यह स्मरण रखना चाहिए कि पहले की हमारी पंचायतें क्यों मिट गईं। स्टॉप। हमारे देश में पंचायतें परंपरा से चली आ रही थी। स्टॉप। अंग्रेजों ने भी मुक्त कंठ से इस बात को स्वीकार किया कि भारत का प्रत्येक गांव गणराज्य था। स्टॉप। पर एक समय आया जब गांव स्वतंत्र गणराज्य न रहे और देश परतंत्र हो गया। स्टॉप। इसका कारण हम में कमजोरियों का आना था। स्टॉप। हमें उन कमजोरियों से अभी भी बचते रहना चाहिए जिससे फिर से वह दिन न देखना पड़े। स्टॉप। वह कमजोरी थी उन पंचायतों का संकीर्ण दृष्टिकोण। स्टॉप। लोगों ने पंचायतों की परिधि के क्षेत्र को ही अपना देश माना और इस कारण जब एक पंचायत पर आक्रमण हुआ तो दूसरी पंचायतों ने उसकी रक्षा में हाथ बटाना अपना धर्म नहीं समझा। स्टॉप। इसी प्रकार विदेशियों ने एक एक पर आक्रमण करके सारे देश पर अपना अधिकार कर लिया। स्टॉप। हमारे शत्रुओं ने हमारे पारस्परिक वैमनस्य और भेदभाव से भी लाभ उठाया। स्टॉप। अभी हाल में जब भाषावार राज्यों का प्रश्न उपस्थित हुआ तो गांव की छोटी छोटी पंचायतों ने जैसी सम्मतियां प्रकट की उनसे यह स्पष्ट हो गया। स्टॉप। पैरा। महोदय कोमा अन्य उद्योगों और प्रत्येक राष्ट्रीय गतिविधि की भांति समाचार पत्रों को भी समय समय पर बदलती हुई परिस्थितियों के अनुरूप बनना होता है। स्टॉप। हमारे स्वाधीनता संग्राम के अवसर पर राष्ट्रीय पत्रों ने बहुत बड़ा काम किया जिसे राष्ट्र प्रशंसा की भावना के साथ सदा स्मरण रखेगा। स्टॉप। देश के स्वाधीन होने के बाद से समाचार पत्रों के दायित्व में मौलिक परिवर्तन हुआ है। स्टॉप। देश से विदेशी सत्ता के जाते ही शासन तंत्र राष्ट्र के प्रतिनिधियों के हाथ में आ गया। स्टॉप। यह स्वाभाविक था कि इस परिवर्तन के बाद सभी समाचार पत्र अथवा उनमें से अधिकांश अपनी नीति पर पुनर्विचार करें। स्टॉप। इन नौ वर्षों में अधिकांश पत्रों ने इस दायित्व को सुचारू रूप से निभाया है। स्टॉप। मैं यह प्रसन्नता से स्वीकार करता हूँ कि पत्रों ने राष्ट्रीय महत्व के प्रश्नों पर सरकार का समर्थन कर उसका बल ही नहीं बढ़ाया कोमा बल्कि जब कभी विचार स्वातंत्र्य और सच्चे मतभेद की मांग हुई तो पत्रों ने आलोचना का आश्रय भी लिया। स्टॉप। किसी भी पत्र का मूल्य अंततोगत्वा महत्वपूर्ण प्रश्नों पर उसके निर्भीक और निष्पक्ष विचारों के आधार पर ही आंका जा सकता है। स्टॉप। मैं समझता हूँ कोमा एक साधारण पाठक की दृष्टि में आदर्श समाचार पत्र वही है जो निष्पक्षता तथा निर्भीकता से सभी उचित बातों का समर्थन करें और प्रत्येक अनुचित कार्यवाही की निंदा करें। स्टॉप। ऐसे देश में जहां विचार स्वातंत्र्य की पूर्ण व्यवस्था है कोमा समाचार पत्र ही अपने निष्पक्ष तथा वस्तुगत मूल्यांकन से जनता का पथ प्रदर्शन कर सकते हैं। स्टॉप। यह काम उतना ही आवश्यक है जितना जनसाधारण में संवादों का प्रसार करना। स्टॉप। पैरा। भारत में समाचार पत्र उद्योग लगभग सौ वर्ष पुराना है। स्टॉप। इस काल में पत्रों ने बहुत प्रगति की है और शक्ति तथा यश का उपार्जन किया है। स्टॉप। किंतु जब हम भारतीय पत्रों की दूसरे प्रगतिशील देशों के पत्रों से तुलना करते हैं कोमा तो हम बहुत सी बातों में कोमा विशेषकर प्रकाशन संख्या की दृष्टि से अपने पत्रों को बहुत पिछड़ा हुआ पाते हैं। स्टॉप। लघु प्रकाशन संख्या का प्रमुख कारण हमारे देश में साक्षरता का भारी अभाव है। स्टॉप। यह हर्ष का विषय है कि कुछ समय से पत्रों की प्रकाशन संख्या बराबर बढ़ती जा रही है और देर सवेर उसकी दूसरे देशों के पत्रों की प्रकाशन संख्या से तुलना की जा सकेगी। स्टॉप। यह कहना असंगत न होगा कि समाचार पत्र उद्योग दूसरे उद्योगों से कुछ भिन्न है। स्टॉप। वास्तव में इस उद्योग और दूसरे उद्योगों में यदि कोई सामान्य बात है तो यही कि दोनों ही की गणना उद्योगों में होती है। स्टॉप। इसके अतिरिक्त समाचार पत्रों और अन्य उद्योगों में बहुत कुछ भेद है। स्टॉप। किसी भी उद्योग पर राष्ट्रीय संगठन और राष्ट्र के लोगों के विचार कोमा उनके लक्ष्य तथा महत्वाकांक्षाओं को व्यक्त करने का इतना भारी उत्तरदायित्व नहीं जितना समाचार पत्र उद्योग पर है स्टॉप। पत्रों और पत्रिकाओं का प्रकाशन संसार के सभी देशों में आरंभ में एक साधारण प्रचार कार्य के रूप में हुआ स्टॉप। उस समय यह कार्य आर्थिक लाभ से ऊपर था स्टॉप। धीरे धीरे जैसे पत्रों के पाठकों तथा ग्राहकों की संख्या बढ़ती गई और पत्र विज्ञापन का माध्यम माने जाने लगे स्टॉप।